Hello guys, welcome to our channel depth study. और आज का क्लास ये बीएससी फर्स्ट semester केमिस्ट्री वालों के लिए है। और आज के क्लास में हम स्टार्ट करेंगे यूनिट फोर्थ को, जिसका नाम है बेसिक्स ऑफ ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो बता देते हैं यूनिट फर्स्ट, सेकेंड और फिफ्थ इसको कंप्लीट करवा दिया, पूरी तरीके से कवर करा दिया। अगर आप देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट अलग से बनी हुई है। स्टार्टिंग से अगर आप क्लासेस को देखते हैं तो साथ में अपने नोट्स भी प्रिपेयर कर सकते हैं और हर, हर एक टॉपिक को डिटेल भी किया गया है। देखना चाहते हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। फिलहाल इस क्लास में हम फोर्थ यूनिट स्टार्ट कर रहे हैं और जो हमारा पहला आज का टॉपिक होगा वो होगा inductive effect. यूनिट फोर्थ का जो फर्स्ट टॉपिक रहेगा वो है inductive effect. अब ये inductive effect क्या होता है समझाते हैं। इफेक्ट माने क्या होता है, प्रभाव सभी जानते ही हैं। इंडक्टिव जो वर्ड है वो इंड्यूस से आया है। इंड्यूस का मतलब क्या होता है, जब किसी चीज़ से इंड्यूस होते हैं ना, प्रेरणा, एक तरीके से प्रेरणा लेते हैं, तो प्रेरणा यानी कि इंडक-, इंड्यूस होकर जो इफेक्ट होगा उसे inductive effect कहेंगे सरल भाषा में। अब हम बात करेंगे यहाँ पर जो लिखा हुआ है तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा क्या कहा गया है कि यदि दो डिफरेंट इलेक्ट्रोनेगेटिविटीज़ के एटम के बीच एक कोवैलेंट बॉन्ड हो तब अधिक इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाला एटम बॉन्ड से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को अपनी ओर खींच लेता है, जिससे बॉन्ड पोलर हो जाता है। अतः इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के कारण कोवैलेंट बॉन्ड में इंड्यूस होने वाली पोलैरिटी को inductive effect कहते हैं। अब ये सारा क्या लिख दिया है, बहुत अच्छे से आपको समझाएंगे और आपको याद भी हो जाएगा। सबसे पहले अगर आपको यहाँ पर कुछ मीनिंग में प्रॉब्लम हो रहा है तो बता देते हैं, इन, अ, इलेक्ट्रोनेगेटिविटीज़ को हिंदी में बोलते हैं विद्युत ऋणात्मकता। जो भी जितना ज़्यादा माइनस वाला एटम होता है वही इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कहलाता है, ठीक है। फिर कोवैलेंट बॉन्ड क्या होता है, कई बार आप पढ़ चुके हैं, जो साझेदारी वाला बॉन्ड होता है सह संयोजक बंध, उसको कोवैलेंट बॉन्ड बोलते हैं। फिर उसके बाद और तो आपको कोई प्रॉब्लम हो नहीं रही हो, एक वर्ड और है पोलर। तो पोलर जिसके ऊपर प्लस होगा एक के ऊपर माइनस होगा वही क्या होगा, पोलर बॉन्ड हो जाता है। अब क्या यहाँ पर बात कहेगी, सबसे पहले क्या है, मान लिया हमने यहाँ पर एच सी एल ले लिया है, ठीक है। एच सी एल में आप सभी जानते हैं कि जो सी एल वाला एटम है वो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाला है, किससे, हाइड्रोजन से। हाइड्रोजन से ज़्यादा कौन है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाला, सी एल वाला है, ठीक है, क्योंकि एच के ऊपर हमेशा प्लस आता है, सी एल के ऊपर माइनस आता है, आपको ये बात पता होगी। अब क्या कहा है, दो हमने एटम ले लिए अलग अलग, क्या लिखा है, दो डिफरेंट इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाले, दो डिफरेंट ले लिए हैं। अब क्या किया, बीच में कोवैलेंट बॉन्ड लगा दिया है। कोवैलेंट बॉन्ड का मतलब है साझेदारी वाला, तो ये देखिए ये हमने बॉन्ड लगा दिया है। अब क्या कहा गया है कि अगर इन दोनों में से जो ज़्यादा जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होगी, अब हमने बता दिया इसकी, इस वाले की ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होगी तो इस वाले की ज़्यादा होगी, तो ये क्या करेगा, अपनी ओर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को खींच लेगा। भैया खींच ली इसने इलेक्ट्रॉन डेंसिटी अपने पास, क्यों, क्योंकि इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है, ज़्यादा है। जब इसने खींच ली इलेक्ट्रॉन डेंसिटी तो ये बॉन्ड कैसा हो जाएगा, पोलर हो जाएगा। पोलर का मतलब क्या है, एक के ऊपर आ जाएगा प्लस और एक के ऊपर आ जाएगा माइनस आ जाएगा। फिर से बता देते हैं, सबसे पहले दो डिफरेंट हमने इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाले एटम लिए, उसके बाद क्या किया, जब यहाँ पर हमने कोवेलेंट बॉन्ड लगाया, इनमें से जो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाला होगा वो अपनी ओर क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को खींच लेगा। खींचने से बॉन्ड कैसा हो जाएगा, पोलर हो जाएगा, यानी कि एक के ऊपर प्लस एक के ऊपर माइनस हो जाएगा। अब ये जो पोलर हुआ है, ये जो पोलराइजेशन यानी पोलैरिटी जो इंड्यूस हुई है इनके बीच, इसी इफेक्ट को हम बोलते हैं inductive effect. तो I hope आपको समझ में आ गया होगा, बहुत डिटेल में बता दिया है और याद भी आपको हो गया होगा। अब बात करेंगे इसका एग्जाम्पल, तो एग्जाम्पल भी देख लेते हैं किस तरीके से। तो फॉर एग्जाम्पल आप डाल लें, सबसे पहले लिखा हुआ है Cl, उसके ऊपर आंशिक रूप से प्लस होता है, फिर सॉरी कार्बन के ऊपर प्लस है और Cl यानी क्लोरीन के ऊपर माइनस है। पहला एग्जाम्पल है, उसमें क्या किया है, इस तरीके से एरो लगाए। आपको पता है कार्बन और क्लोरीन में कौन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाला एटम है, तो Cl है, तो इधर एरो लगा दिया क्योंकि क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी तो खींचेगा, पोलर हो जाएगा, इसलिए एक के ऊपर प्लस है एक के ऊपर माइनस है, ठीक है। ऐसे यहाँ पर भी है, ऐसे नाइट्रोजन और हाँ नाइट्रोजन और कार्बन में कौन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाला होगा, तो कार्बन होगा ऑब्वियसली, तो कार्बन सॉरी यहाँ पर नाइट्रोजन होगा कार्बन से ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाला, तो कार्बन के ऊपर प्लस आ गया, इसके ऊपर माइनस आ गया, पोलैरिटी यहाँ पर पोलर जो बन गया है बॉन्ड, और ये वाला खींचेगा क्योंकि इसकी निगेटिविटी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, तो एरो ये लगा दिया। फिर उसके बाद यहाँ पर अब पढ़ेंगे हम कैरेक्टरिस्टिक्स यानी कि इसके गुण क्या है। तो पहला है यह एक परमानेंट इफेक्ट है, परमानेंट है, ठीक है। यह सिग्मा बॉन्ड्स के द्वारा ऑपरेट होता है। सिग्मा बॉन्ड्स क्या होता है, जो भी सिंगल बॉन्ड होते हैं उन्हीं को हम क्या कहते हैं, सिग्मा बॉन्ड कहते हैं। आप यहाँ पे जो भी एग्जाम्पल देखेंगे ये सारे सिंगल बॉन्ड हैं, सिंगल है ना, तो सिंगल का मतलब क्या है, ये सिग्मा बॉन्ड से ऑपरेट होगा। अगर जब तक सिग्मा बॉन्ड होगा तभी वहाँ पर inductive effect जो है वो यहाँ पर ऑपरेट होगा। थर्ड है पॉइंट कि किसी चेन में इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम से दूर जाने पर इसकी इंटेंसिटी कम होती जाती है, यानी आप जितना जो भी निगेटिव वाला एटम है अगर आप उससे जितना ज़्यादा दूर जाएंगे, मान लीजिए इतना दूर, जितनी भी ज़्यादा आप दूर जा रहे हैं उतना ज़्यादा आपकी जो इंटेंसिटी है वो कम होती जाएगी। फॉर एग्जाम्पल लिखा भी हुआ है, ठीक है, ये सारे कार्बन है और यहाँ पर Cl या इसकी सबसे ज़्यादा होगी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, तो लिख दिए पॉइंट थ्री, यहाँ पर पॉइंट टू, यहाँ पर point zero one, point zero one, यहाँ पर कम है, यहाँ पर और कम हो जाएगी, यहाँ पर और ज़्यादा कम हो जाएगी क्या इसकी इंटेंसिटी, जितना ज़्यादा आप इससे दूर जाएंगे उतनी ज़्यादा इंटेंसिटी कम होती चली जाएगी। तो करेक्टरिस्टिक्स भी हो गए हैं। अब हम बात करेंगे इसके टाइप्स की कि कितने टाइप्स के ये हमारे inductive effect होते हैं। तो बता देते हैं, दो प्रकार के होते हैं। तो लिख दिया है it is of two types. पहला होता है पॉजिटिव inductive effect, ठीक है, एक होता है प्लस आई, एक होता है माइनस आई। प्लस का मतलब है पॉजिटिव और माइनस का मतलब होता है निगेटिव, आपको पता ही होगा निगेटिव, ठीक है। प्लस का मतलब पॉजिटिव बता दिया, I फॉर होता है इंडक्टिव, ठीक है। तो दो तरीके के यहाँ पर टाइप हो गए, एक प्लस आई यानी कि पॉजिटिव inductive effect, दूसरा होता है माइनस आई यानी कि निगेटिव inductive effect. तो पहले जानेंगे कि प्लस आई वाला क्या होता है। तो लिख दिया है कि प्लस आई इफेक्ट रखने वाले एटम्स और ग्रुप्स बॉन्ड से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को स्वयं से दूर करते हैं। ठीक है, प्लस आई में क्या होगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को अपने से क्या करेंगे, दूर करेंगे। भाई ये यहाँ से चले जाओ, मतलब कि निकालेंगे अपने पास से, दूर कर देंगे, अलग कर देंगे। ऐसे जो माइनस आई वाला होता है वो क्या करेगा, जब ये दूर करेगा तो वो वाला क्या करेगा, स्वयं की ओर खींचेगा। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल ये देख सकते हैं आप, यहाँ पर एल्किल ग्रुप्स की बात करें तो एल्किल ग्रुप्स में यहाँ पर मेथिल लिख दिया है और एथिल लिख दिया है। अगर आप इसमें देखें तो इधर की ओर एरो लगा है, ये क्या दिखा रहा है कि यहाँ से अपनी ओर से जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है ये वो दूर कर रहा है। क्या कर रहा है, दूर कर रहा है स्वयं से। अब फिर उसके बाद बात करें मेटल्स की, मेटल्स आपको पता होंगे धातु जिसे बोलते हैं, और ये सारी प्लस होती हैं। प्लस वाला क्या करता है, हमेशा दे देता है। तो यहाँ पर भी देखिए मैग्नीशियम धातु है, लिथियम धातु है, ये क्या करेगा, इसमें इधर की ओर एरो लगाएंगे। ये क्या दिखा रहा है कि ये भी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को भेज रहा है, अलग कर रहा है, अपने से दूर कर रहा है। तो समझ में आपको आ गया होगा। अब बात करेंगे हम निगेटिव inductive effect के बारे में। तो उसमें क्या था, दूर कर रहा था, इसमें क्या करेगा, स्वयं से खींच लेता है, और बाकी का सब कुछ सेम है। तो फॉर एग्जाम्पल लिख दिया है, एफ लिख दिया है, ठीक है, यहाँ पर। उसके बाद सी एल ये भी खींचेगा, फिर बी आर है, आई है, ओ एच है, एन ओ टू, ये सारे क्या करेंगे एटम्स इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को अपनी ओर खींचेंगे। तो पूरे टॉपिक को हमने अच्छे से कवर कर दिया है। सबसे पहले हमने पढ़ा inductive effect क्या होता है, उसके बाद करेक्टरिस्टिक्स पढ़े, उसके बाद टाइप्स ऑफ inductive effect. पूरे क्लास को अच्छे से डिटेल में हमने बता दिया है। कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, किसी अदर टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो भी आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। इस क्लास में हम इतना ही रखेंगे। अगले क्लास में जब हम मिलेंगे तो inductive effect जब हमारा हो गया है, अगले क्लास में हम पढ़ेंगे मीजोमेरिक इफेक्ट के बारे में। तो आज की क्लास में हम इतना ही रखते हैं, फिर मिलते हैं अगले एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।